तो हलो फ्रेंड्स मैंने माइकल है और आज मैं आपके लिए एक और निए वीडियो लेकर आया हूं और आज भी टोन एडिटिंग की वीडियो लेकर आया हूं आयू पापको आज की टोन भी पसंद आईगी और आज हम गरेंड प्यानों को एडिट करेंगे और बहुत कि माएक पस्धर आज हूं आज है और दो मैं पस्धर के और आज हम खारता हैूं आज है और आज है और आर आज है। तो हम मैं स्टार्ट करता हूँ पहले मेरे को भी कमेंट किया था भाई की थोड़ा सा दीरी दीरी बताया करो तो आज मैं आपको दीरी दीरी बताऊंगा तो फ्रेंड्स आपने जो ये हमारा टोन की केटे गीर ही है हमने इसको क्लिक करने और इसके बाद हमने e-category का grand piano लेना है और ये हमारा grand piano two number में आता है हमने आज इसको यह edit करना है तो आपने सबसे पहले grand piano को लेकर function button को single press करने है और सिंगल प्रेस करके रिवर्ब में रिवर्ब आपने इसको 24 कर देना है और डिले सेंड को 13 कर देना है बस इतना सा काम है फंक्शन बटन में अब उसके बाद हमने फंक्शन बटन को लोंग प्रेस करना है उसको एक्जेट करके अटाक टाइम इसका 0 रखना रिलीस टाइम इसका 97 रखना कट ओफ 68 रेजोरेंस 64 वाइवरुटो को कुछ निकरना ओक्टिव जीरो वॉलियम आप बढ़ाना चाहो तो बढ़ा सकते हो मैंने 100 रखा हुगा वैसे वैलसेंस 63 रिवर्पसंड 50 कोरस जीरो डेलेसंड 60 और डीएस्पी को कुछ निकरना और इसको इक्जट करके सेव कर देदा और अब हमने फंक्शन बटन का काम मरा हो गया है अब हम मिक्सर बे काम करेंगे इस बढ़े बटन को आपने लॉंग प्रेस करके रखना है पार टोन वॉलियम 127 पैन 0 रिवर्पसंड 50 कोरस 0 डीलेसंड बढ़ जाएगा तो इसको कम कर लेना 60 कर लेना आप इसको एक्जेट करके किसी बैंक में सेव करना तांकि आपकी टोन का अफेक्टा जब ही लेना और आपकी टोन अच्छी बज़े बस इतनी से अडिटिंग थी थैंक्यू फ्रेंड्स आज की वीडियो को देखने के लिए